gehu ke aate से बनाकर तैयार करेंगे आज हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और crispy spring roll की recipe. इसे खाने के बाद तो पक्का है कि बच्चे बाहर का spring roll खाना भूल जाएंगे और आप भी इसे बार-बार बच्चों को, को बनाकर खिलाना पसंद करेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और कितना टेस्टी ये veg spring roll बनाकर तैयार किया है, वो भी सिर्फ और सिर्फ guthe huye aate से, gehu ke aate से बनाकर तैयार किया है। तो चलिए फ्रेंड, recipe को आप एंड तक देखिए। Recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इस recipe को फटाफट बनाना शुरू करती हूँ शुरू करती हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम तैयार करेंगे spring roll की स्टफिंग। तो यहाँ पर गैस पर रखिए कढ़ाई और यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा लहसुन, बहुत ही बारीक कटा हुआ यहाँ पर लहसुन डाला है मैंने। सेम क्वांटिटी में मैंने डाला है अदरक। दोनों को अच्छे तरीके से हम काट कर बहुत ही बारीक डाल के और थोड़ा सा भून लेंगे हम। हल्का कलर चेंज हो जाए तो यहीं पर डाल देंगे गाजर। गाजर डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाला है शिमला मिर्च, दोनों पतली कटी हुई हमने डाली है यहाँ पर। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा प्याज और यहाँ पर अब डाल रही हूँ मैं पत्ता गोभी। सारी चीज़ें पतली कटी हुई आपको डालनी है, स्लाइसेस में काट के आपको डालने हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और यहाँ पर डाल देंगे हम थोड़ा सा, थोड़ी सी डाल रही हूँ यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर और इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से अब हम मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर दो चम्मच मैं डाल रही हूँ सोया सॉस और एक से दो चम्मच डाल देंगे यहाँ पर रेड चिली सॉस। अब अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा इसको आपको पकाना नहीं होता है, बस आप अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, ये देखिए करीब दो मिनट बाद मैं देख रही हूँ तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। बिल्कुल इस तरीके से आपको स्टफिंग को तैयार करना है फ्रेंड्स। तो चलिए अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देते हैं और इसे फटाफट बाउल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्टफिंग को निकाल कर रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी में मैदा, थोड़ा सा मैंने मैदा लिया है आधा कटोरी, और थोड़ा सा पानी ऐड करके यहाँ पर हम एक गाढ़ा सा बैटर तैयार करेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से आपको तैयार कर लेना है। ये बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आटा लगा रखा था पहले से ही, गेहूं का आटा है। आप, आपका आटा अगर पहले से ही बचा हुआ हो तो आप उसे बना सकते हैं। रोटी का आटा है तो इसी से मैं बनाऊंगी spring roll.
कोई आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, जो आटा आपके पास मड़ा रखा है या आप खुद से मार लीजिए आटे को। तो इसी से अब हम बनाएंगे। छोटी छोटी लोई ले लेंगे सबसे पहले हम, और जैसे रोटी बनाते हैं बिल्कुल रोटी जैसा हम इसे बेल लेंगे। करीब दो से तीन हम बेल लेंगे। बिल्कुल एकदम सिंपल तरीके से मैं आपको बता रही हूँ और बहुत ही टेस्टी आपका बनकर रेडी होगा spring roll. तो यहाँ तीनों रोटी को मैं एक साथ एक पे रख के और इसे बेल लूँगी थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने बेल लिया है। तवा मैंने गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए और स्लो फ्लेम पे ही हम थोड़ा सा बस इसे सेकेंगे उलट पलट करके। फ्रेंड्स अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके से आपको रोटी को सेक लेना है। ये देख सकते हैं यहाँ पे तीन रोटी लगाई है, लेयर्स भी खुल रहे हैं। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, बस आपको इतने पे ही अब हमें इसे निकाल लेना है। बहुत ज़्यादा आपको रोटी की तरह सेकना नहीं है, बिल्कुल हल्का हल्का आपको सेकना है। तो यहाँ पर मैंने निकाल लिया है। तीन रोटी को मैंने एक में ही चिपकाया था। तो चलिए रोटी को अब हम छुड़ा देते हैं। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल spring roll का शीट बिल्कुल तैयार है। बहुत इजी तरीके से मैंने शीट को तैयार कर दिया, वो भी सिर्फ guthe huye aate से। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, आपकी शीट बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब फटाफट हम spring roll बनाते हैं। एक शीट को यहाँ पर लेंगे और रखेंगे। अब हम रखेंगे यहाँ पर बीच में स्टफिंग। तो ये देखिए बीच में रख लेंगे यहाँ पर स्टफिंग फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, जो हमने मैदे से बैटर गाढ़ा सा तैयार किया था उसे अब हम रोटी के चारों तरफ हम अच्छे तरीके से लगाएंगे फ्रेंड्स। फिंगर से ही हम चारों तरफ से इस तरीके से लगा लेंगे। ये देखिए अब क्या करेंगे हम, दोनों कॉर्नर से अब हम पकड़ के इसे फोल्ड करेंगे। इस तरीके से पहले हम फोल्ड कर देंगे। ये बहुत अच्छे तरीके से चिपक जाएगा। अब क्या करेंगे हम, नीचे के कॉर्नर से पकड़ के हम इसे रोल करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आपको रोल कर लेने हैं। ये बहुत ही अच्छे तरीके से spring roll तैयार हो चुका है। इसी तरीके से सारे मैं रोल तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने देख सकते हैं ढेर सारे रोल्स बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है। तो मैंने ढेर सारे रोल्स तैयार कर लिए हैं। तो चलिए यहाँ पर अब फटाफट हम फ्राई करेंगे। ऑयल गर्म है एकदम, मीडियम फ्लेम पे ही इसे फटाफट हम फ्राई करेंगे।
तो क्रिस्पी होने तक हम अच्छे तरीके से उलट पलट करके हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे, सभी खुश हो जाएंगे ये घर का बना हुआ gehu ke aate से बना हुआ spring roll खाकर। और बहुत ही आसान है, आप फटाफट इसे बनाकर आप गर्मा-गर्म इसे सर्व कर सकते हैं। सभी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए क्रिस्पी हो चुका है बहुत अच्छे तरीके से ये spring roll. तो चलिए अब इसे हम फटाफट निकालेंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा गर्मा गर्म क्रिस्पी सा spring roll बनकर तैयार है। बहुत ही कुरकुरा, बहुत ही करारा spring roll सिक कर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में लगा दिया है। इसे सॉस के साथ एंजॉय कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।